अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel. आज मैं Bakre ka sira की recipe शेयर करने वाली हूँ, जो बहुत ही Simple तरीके से बनाया है। कोई इसमें ज़्यादा एक्स्ट्रा मसाले नहीं डाले हैं, बहुत Simple तरीके से बनाया है और ये बहुत डिलीशियस, बहुत यमी, बहुत tasty बना था। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। तो चलिए recipe स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमने सरसों का तेल लिया है, उसमें कुछ खड़े मसाले डाले हैं। इसके बाद हम इसमें दो medium size का प्याज चॉप करके डालेंगे। इसको हम ज़्यादा ब्राउन नहीं करेंगे, थोड़ा सा हल्का ब्राउन रहेगा तभी इसमें हम गोश्त को ऐड करेंगे। अब हम इसमें जो गोश्त है सारा इसमें ऐड कर देंगे। इसके बाद जो ये sira है ये हम बाद में ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच garlic paste, कुछ कुटा हुआ अदरक और नमक डाल के अच्छे से भून लेंगे। इसे हमें पाँच से दस मिनट अच्छे से भूनना है ताकि इसका पानी जो रहेगा वो ऑब्जॉर्व हो जाए। इसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले सारे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और स्क्रीन पे शो हो जाएगा। इसके बाद हमने इसमें तीन हरी मिर्च ऐड किया है बीच में से स्लिट करके। अब ये हमारा मसाला और गोश्त अच्छे से भुन गया है। इसमें हम आधा गिलास पानी ऐड करेंगे और जो हमने sira रखा था उसे अच्छे से कपड़े में बांध के इसे ऊपर से रख देंगे। दो सीटी हाई फ्लेम और दो सीटी लो फ्लेम पे इसे पका लेंगे। ये देखिए हमारा गोश्त गल गया है। इसमें sira अलग कर लेंगे और हमारा sira भी अच्छे से बन गया है। इसे हम लास्ट में थोड़ा सा भून लेंगे। देखिए गोश्त गल गया है, इसे भी हम पाँच से दस मिनट और भून लेंगे। उसके बाद इसमें sira डाल के थोड़ा सा भून लेंगे। इसके बाद हम इसमें पानी ऐड करेंगे सालन के हिसाब से, जितना सालन रखना है उस हिसाब से हम पानी ऐड करेंगे। ऊपर से फ्रेश कोरिएंडर ऐड करेंगे। हमारा sira का गोश्त बिल्कुल तैयार हो चुका है। ये देखिए बहुत ही डिलीशियस बना था, बहुत ही tasty है, बहुत Simple सी recipe है। आप लोग इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। इसका sira भी बहुत अच्छे से पक गया है, बहुत अच्छे से गल गया है, बहुत ही tasty था। ये recipe ज़रूर ट्राई करिएगा। आप लोगों को ये recipe कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप इसे रोटी के साथ या चावल के साथ एंजॉय करें। हमने इसे पुलाव के साथ एंजॉय किया। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।